हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट Shubhendra Chouhan. आप लोगों का स्वागत करता हूं इस सेशन के अंदर। दोस्तों, आज हम लोग एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर चर्चा करने वाले हैं, क्योंकि हम लोग बात करने वाले हैं Electric Vehicle के ऊपर। साथ में हम लोग बात करेंगे कि भारत इस Electric Vehicle को किस तरीके से अडॉप्ट कर रहा है, और साथ में हम लोग बात करेंगे Electric Vehicle की इंपॉर्टेंस क्या है, किस तरीके से ये पॉल्यूशन को कंट्रोल करने में मदद करता है, और कैसे भारत ने एक प्लेटफॉर्म बनाया, एक अलग पोर्टल बनाया, e-Amrit portal, लोगों को अवेयर करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, इस सेशन को शुरू करते हैं। आप लोग मेरे साथ में S R C ten Telegram group और PathFinder टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर जुड़ सकते हो। रोज सुबह आठ बजे द हिंदू एनालिसिस की क्लास मेरे द्वारा ली जाती है, आप वहां पर भी मेरे साथ में ज्वाइन हो सकते हो। तो चलिए दोस्तों, इस सेशन को शुरू करते हैं। देखो भैया, सबसे पहले तो ये समझते हैं कि यार ये Electric Vehicle होता क्या है। ई पोर्टल के ऊपर जाने से पहले, e-Amrit portal के ऊपर जाने से पहले पहले ये तो समझो Electric Vehicle क्या है। तो आप समझ रहे हो कि यार हमारे यहाँ पर कई सारे वाहन होते हैं जिसे हम लोग चलाते हैं। उन वाहन को चलाने के लिए एनर्जी चाहिए होती है और नॉर्मल रूप से हम लोग पेट्रोल डीजल को उनके अंदर जलाते हैं, जिसकी वजह से कंबशन एनर्जी क्रिएट होती है और उस एनर्जी की वजह से वो वाहन चल पाते हैं। बट अगर मैं वो पेट्रोल डीजल को हटा के एक बैटरी लगा दूं जिसे चार्ज करके मैं गाड़ी चलाऊं, तो वो Electric Vehicle होता है। मतलब एक ऐसा व्हीकल जो कि इलेक्ट्रिक मोटर पे चलता है, उसे क्या कहूंगा कि ये Electric Vehicle है। ये केवल रोड पे ही नहीं चलते, बल्कि कई सारी रेलवे, एयरक्राफ्ट, शिप, ये सारे भी आपको Electric Vehicle के रूप में देखने को मिलेंगे। ये सारे भी इलेक्ट्रिक मोटर से बन सकते हैं। ये क्योंकि Electric Vehicle का कॉन्सेप्ट आज का नहीं है, ये सालों पुराना है। बट आज इसकी बातें ज्यादा उभर के आ रही। कई सारे एक्सपर्ट Electric Vehicle के बारे में बात कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि Electric Vehicle के अंदर आप बैटरी लगा के चार्ज कर रहे हो, आप कुछ जला नहीं रहे हो। पेट्रोल डीजल वाली गाड़ियों के अंदर आप चीजों को जलाते हो, पेट्रोल डीजल को जलाते हो, जिसके कारण से धुआं निकलता है, एनवायरमेंट खराब होता है, क्लाइमेट खराब होता है, एमिशन होता है। उस एमिशन को कंट्रोल करना है तो Electric Vehicle की तरफ आगे बढ़ना चाहिए, ऐसा कई सारे एक्सपर्ट्स का मानना है। और इसी सारी चीजों के चलते भारत और यूनाइटेड किंगडम ने UK India joint road map तैयार किया था 2030 के अंदर। इस रोड मैप के अंदर दोनों देशों ने कहा था कि हम दोनों देश clean transportation, electrical vehicle, charging infrastructure और बैटरी स्टोरेज के ऊपर काम करेंगे। और उसी चीज के चलते भारत ने, भारत के niti aayog ने कोलैबोरेटिव नॉलेज एक्सचेंज प्रोग्राम के चलते डेवलप किया है, होस्ट किया है ई अमृत प्लेटफॉर्म। क्या है ये e-Amrit प्लेटफॉर्म, चलिए नजर डालते हैं। तो लेट्स गो, सबसे पहले नजर डालते हैं कि ये e-Amrit प्लेटफॉर्म है क्या।
तो दोस्तों ये आपकी नजरों के सामने है e-Amrit प्लेटफॉर्म, जहां पर हम लोग वेबसाइट का नाम है e amrit dot niti dot G O V dot in. इसके अंदर अगर आप देखोगे तो आपको अलग-अलग पार्ट्स दिखेंगे। सबसे पहले हम लोगों को दिखेगा गोइंग इलेक्ट्रिक, के Electric Vehicle की तरफ क्यों जाना है उसके बारे में यहाँ पर दर्शाया गया है।
अब आप समझोगे कि Electric vehicle की तरफ क्यों जाना है, मतलब क्या है, ये सोशल अवेयरनेस के लिए पूरा प्लेटफॉर्म है, जहां पर आप समझोगे तो क्या-क्या फायदे हैं Electric vehicle के लिए, वो सबसे पहला पार्ट है जहां पर ये बताया गया है कि Electric vehicle के अंदर रनिंग कॉस्ट कम होती है क्योंकि पेट्रोल डीजल के दाम ज्यादा है, बिजली के दाम कम लगते हैं। साथ में मेंटेनेंस कॉस्ट इनका कम होता है क्योंकि पेट्रोल डीजल जनरली गाड़ी को खराब करते हैं और सीएनजी और ज्यादा करता है। जीरो टेल पाइप एमिशन, क्योंकि मैंने आपको क्लास की शुरुआत के अंदर ही बताया कि एमिशन जो है वो Electric vehicle का कम होता है, इसी कारण से हम लोग Electric vehicle की तरफ जाने की बात कर रहे हैं। टैक्स और फाइनेंशियल बेनिफिट भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, क्योंकि सरकार जो है वो चाहती है लोग Electric vehicle की तरफ आगे बढ़े, Electric vehicle को खरीदे, जिसके कारण से सरकार जो है वो टैक्स और फाइनेंशियल बेनिफिट देती है। क्या-क्या बेनिफिट सरकार दे रही है उसके बारे में यहाँ पर पूरी तरीके से लिखा गया। इसके अलावा पेट्रोल और डीजल के यूज से किस तरीके से प्लेनेट डिस्ट्रॉय होता है ये भी बताया गया। जैसे यहाँ पे बताया है कि जब आप पेट्रोल और डीजल का यूज करते हो तो उसकी जो टोटल एनर्जी होती है उसका 17 से 21% एनर्जी ही पहिए को, गाड़ी के पहिए को चलाने में प्रयोग आती है। वहीं आप जब आप इलेक्ट्रिसिटी की बात करोगे तो ये लगभग 60% तक एनर्जी को कन्वर्ट कर देता है व्हीकल के चलने में। साथ में Electric vehicle किस तरीके से इजी ड्राइविंग Electric vehicle के अंदर होती है, इसके अंदर कोई नॉइज पोल्यूशन नहीं होता और आप आसानी से घर के अंदर से चार्ज कर सकते हो, ताकि लोगों को Electric vehicle का फायदा समझ में आए और जब समझ में आए तो लोग Electric vehicle की तरफ आगे बढ़े। इसके अलावा कई सारे मिथ जो मार्केट के अंदर घूमते हैं, जैसे कि Electric vehicle काफी अनइकोनॉमिकल है, ये भी मिथ है जिसको हम लोग क्या कर सकते हैं, फैक्ट से रिजॉल्व कर सकते हैं। तो सरकार ने इस चीज को यहाँ पर डाला है कि जो भी कॉमन मिथ्स होते हैं वो गलत है, क्योंकि फैक्ट कुछ और कहता है। यहाँ पर आप देखोगे तो ये पूरी तरीके से फैक्ट है, उसको और कंप्लीट वे में भी डिस्क्राइब किया गया है कि Electric vehicle ज्यादा समय लेता है चार्ज होने के लिए, ऐसा नहीं है। कोई भी व्हीकल जो होता है वो खड़ा रहता है, मतलब वो पार्क रहता है 90% तक समय पे जब वो पार्क रहता है तो Electric vehicle जो होते हैं इस दौरान में अपने आप को चार्ज कर लेते हैं, अपनी बैटरी को चार्ज कर लेते हैं। और जब अपने बैटरी को चार्ज कर लेते हैं तो इसके कारण से आप देखते हो तो Electric vehicle काफी ज्यादा इफिशिएंट हो जाते हैं। और कुछ Electric vehicle तो ऐसे हैं जो 20 से 80% तक उनकी बैटरी जो चार्ज हो जाती है वो केवल आधे घंटे के अंदर ही हो जाती है। कई सारे में तो ऐसे भी हैं कि Electric vehicle जो है वो कुछ ही साल तक उनकी बैटरी चलती है, फिर खराब हो जाती है तो नई बैटरी डलवाना पड़ती है। ऐसा भी नहीं हो कि Electric vehicle की बैटरी सालों साल चलती है, कई बार तो व्हीकल खराब हो जाता है पर बैटरी खराब नहीं होती है। कई सारे लोग कहते हैं कि Electric vehicle के अंदर ज्यादा इमिशन होता है पेट्रोल और डीजल की गाड़ियों के मुकाबले, तो ऐसा भी नहीं है कि इमिशन कम है, इसी कारण से लोग जो है वो Electric vehicle की तरफ जाने की बात करते हैं। ये वेरी लो रेंज के होते हैं, ये काफी कम रेंज के होते हैं, ठीक है, इनका ज्यादा जो डिस्टेंस होता है वो कम होता है। ऐसा भी कई सारा मिथ जो है वो मार्केट में चलता है, उसको भी फैक्ट से रिजॉल्व किया गया है कि अगर एक नॉर्मल इंडियन ड्राइवर की बात करूं तो उस नॉर्मल इंडियन ड्राइवर के लिए सफिशिएंट रेंज जो है वो होती है एक Electric vehicle की। साथ में कई सारे लोग कहते हैं कि इसकी परफॉर्मेंस बहुत कम होती है और काफी स्लो चलता है, तो ऐसा भी नहीं है, है ना। तो इन सारी चीजों को यहाँ पर फैक्ट से रिजॉल्व किया गया है, जितने भी मिथ हैं आप लोग खुद इसको यहाँ पर जाके देख सकते हो। साथ में टाइप ऑफ Electric vehicle, किस किस प्रकार के इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होते हैं, पहले आपको बताया कि जरूरत क्या है, फिर बताया कि किस प्रकार का आप Electric vehicle अपने लिए चूज कर सकते हो अपने कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। जैसे पहला प्रकार का Electric vehicle होता है बैटरी Electric vehicle, जो केवल इलेक्ट्रिसिटी से चलता है।
अब आप कितना ही मिथ क्यों ना कह लो, कितना ही कुछ क्यों ना कह लो, पर सही बात तो यह है कि भारत के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर की तो कमी है Electric vehicle को लेकर। यहाँ पर चार्जिंग स्टेशन ठीक से नहीं है। आपको डर लगता है कि यार अगर मैं बिजली वाले से चलने वाला केवल Electric vehicle ले लूँगा तो रास्ते में कहीं अटक जाऊँगा तो कहाँ चार्ज करते बैठूँगा। तो उस चीज को रिजॉल्व करने के लिए आप हाइब्रिड Electric vehicle ले सकते हो कि जब तक चार्ज है तब तक चार्जिंग से चले और फिर rest of the time petrol और डीजल से भी ये चल जाता है। साथ में होता है fuel cell electric vehicle. Fuel cell electric vehicle क्या होता है, यहाँ पर हाइड्रोजन और या फिर किसी भी केमिकल एनर्जी से चलने वाले व्हीकल को आप क्या कहते हो, फ्यूल सेल Electric vehicle कहते हो। ये भी काफी ज्यादा यूजफुल रहता है, काफी सस्ता पड़ता है और इसके अंदर भी एमिशन काफी मात्रा में कम हो जाता है। इस कारण से यहाँ पर ये चारों तीनों चारों टाइप के Electric vehicle के बारे में बताया गया है, क्योंकि इलेक्ट्रिक हाइब्रिड Electric vehicle अपने आप में दो प्रकार के, एक हाइब्रिड Electric vehicle है और एक plug in hybrid electric vehicle है। इसके अलावा बात करें तो सीधी सी बात है, इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है। इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है तो भैया दोष थोड़ी दे सकते हैं। अब क्या करना पड़ेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा। सरकार अकेले तो बनाने से रही, तो इस कारण से प्राइवेट लोगों को इंटरफेयर कराने के लिए, प्राइवेट लोगों को Electric vehicle के इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कराने के लिए यहाँ पर एक ई मोबिलिटी बिजनेस करके एक पोर्टल दिया हुआ है, जहाँ पर आप देखोगे तो किस तरीके से एक प्राइवेट मेंबर जो नया बिजनेस करना चाहता है वो Electric vehicle में कैसे बिजनेस कर सकता है उसके बारे में बताया गया है। यहाँ पे तीन अलग-अलग प्रकार के बिजनेस मॉडल है। पहला है मोबिलिटी। सीधी सी बात है, Electric vehicle को मार्केट में ज्यादा लेके आना तो ज्यादा से ज्यादा Electric vehicle बनाने पड़ेंगे, जिसके लिए प्राइवेट मेंबर को बोलना पड़ेगा, कंपनियों को बोलना पड़ेगा कि आप क्या करो, Electric vehicle बनाओ। तो किस तरीके से एक व्यक्ति Electric vehicle बनाने की तरफ आगे बढ़ सकता है, वो मोबिलिटी है। अगला है एनर्जी। एनर्जी भी एक प्रकार का बिजनेस मॉडल है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि 90 से पंचानवे समय तक कोई भी Electric vehicle जो है वो या फिर कोई भी व्हीकल जो है वो खड़ा रहता है, आइडल रहता है। कई सारे साइंटिफिक फैक्ट और रिसर्च कहती है। अब ये Electric vehicle के अंदर कई सारे Electric vehicle होते हैं जो कि रिन्यूएबल एनर्जी से चलते हैं, जो, जो रात में विंड की एनर्जी को यूज करते हैं और दिन में सोलर एनर्जी को यूज करते हैं। अब ऐसे केस में क्या किया जा सकता है, क्योंकि 90-95% तक आपका व्हीकल आइडल पड़ा हुआ है, वो लगातार एनर्जी डेवलप कर रहा है विंड और सोलर एनर्जी से, तो आप क्या कर सकते हो, बैटरी को चार्ज कर सकते हो, दो चार एक्स्ट्रा बैटरी रख के उनको भी चार्ज करके जो एक्स्ट्रा एनर्जी होती है उसको बेच सकते हो, उस तरीके से अपना बिजनेस मॉडल चला सकते हो। साथ में infrastructure, what is the infrastructure के Electric vehicle के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, उस इंफ्रास्ट्रक्चर में आप अपना कैसा योगदान दे सकते हो, अपने बिजनेस को कैसे डेवलप कर सकते हो, कैसे चार्जिंग स्टेशन बना सकते हो, उन सारी चीजों की डिटेल यहाँ पर दी गई है। साथ में आप देखोगे तो कौन-कौन से मैन्युफैक्चरर भारत के अंदर हैं उसके बारे में है, कौन-कौन से सर्विस प्रोवाइडर भारत के अंदर में है, किस प्रकार की सर्विस इन लोगों के द्वारा दी जाती है, वो भी यहाँ पर एक जगह पे दर्शाया गया है। और आप देखोगे तो आप अपने Electric vehicle को चूज कर सकते हो यहाँ से, किस प्रकार का आपको Electric vehicle लेना है। अब जैसे आपको पता है कि देश के अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, मतलब चार्जिंग स्टेशन वगैरह है नहीं Electric vehicle के लिए। अब आप घर से निकल रहे हो, आपको पता है कि यार आपकी ये Electric vehicle में इतनी चार्ज है, तो आपको ये जानना है कि इतने चार्ज के साथ में आपका व्हीकल या आपका वाहन कितना दूर तक जा सकता है। उसके लिए आप होम चार्जिंग कैलकुलेटर का प्रयोग कर सकते हो, जिसके अंदर आप चेक कर सकते हो कि कितने किलोमीटर जाना है तो आपको कितनी चार्ज आपके Electric vehicle में चाहिए, ताकि आप एक बैकअप ऑप्शन लेके चल सको अपने लिए, ठीक है। इसके अलावा आप अपनी ट्रिप को और अच्छे से प्लान कर सकते हो। यहाँ पर चार्जिंग स्टेशन भी यहाँ पर दिए गए हैं विद मैप के देश के अंदर कहाँ पर Electric vehicle के लिए चार्जिंग स्टेशन अवेलेबल है और कहाँ पर नहीं। यहाँ पर आप देखोगे रिसोर्सेज, रिसोर्सेज के अंदर क्या है कि कौन-कौन सी नेशनल लेवल की पॉलिसी है, कौन सी स्टेट लेवल की पॉलिसी है, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट कितना पड़ता है चार्ज करने पे, और मीडिया वगैरह इन सारे आर्टिकल जो है वो यहाँ पर दर्शाए गए, जिससे आप अवेयर रह सके हो कि Electric vehicle को खरीदने पे आपको सरकार क्या बेनिफिट देने वाली है। यहाँ पर फेम स्कीम के बारे में बताया गया है, यहाँ पर आपको फील्ड मैन्युफैक्चरिंग प्रोग्राम के बारे में बताया गया है, national mission on transformative mobility and storage के बारे में बताया गया है, जिसके बारे में भी आप यहाँ पर देख सकते हो। साथ में अगर आप होम पे जाओगे तो होम पे आपको देखने को मिलेगा कुछ इस तरीके का प्लेटफॉर्म, जहां पर आपको देखने को मिलेगा किस तरीके से सरकार जो है वो आगे बढ़ रही है Electric vehicle की तरफ। नीचे कई सारे कैंपेन जो Electric vehicle की तरफ देश को लेके जाते हैं, वो कौन से कैंपेन देश में चल रहे हैं, जैसे शून्य कैंपेन, जैसे गो इलेक्ट्रिक कैंपेन, जैसे फेम स्कीम फेज वन और टू, पीएलआई स्कीम, ये सब जो है वो अलग-अलग प्रकार के कैंपेन है जो सरकार द्वारा चलाए जा रहे हैं, अलग-अलग प्रकार की पॉलिसीज है। आपको इन पॉलिसी का लुत्फ उठाना, इनके ऊपर क्लिक करो तो आपको डायरेक्ट ये अपनी वेबसाइट के ऊपर ले जाएंगे और वहां पर जाके आप देख सकते हो कि किस तरीके से Electric vehicle के कैंपेन आपको हेल्प करेंगे। साथ में Electric vehicle का एक कंप्रहेंसिव डाटा थोड़े ही नीचे दिया गया है, जहां पर बताया गया है कि आज के समय पे 7.96 लाख Electric vehicle अवेलेबल है। 25 से ज्यादा राज्यों ने Electric vehicle की पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया है। 380 Electric vehicle manufacturer operator Bharat के अंदर है, 1800 चार्जिंग स्टेशन भारत के अंदर है। 133% ग्रोथ पिछले 5 साल में Electric vehicle को लेकर देखी गई है। 191.5 मिलियन तक किलोग्राम तक का कार्बन डाइऑक्साइड फेम 1 और फेम 2 स्कीम के तहत कम किया गया है। इतना ही नहीं, 1.32% आज के समय पे जो टोटल व्हीकल है उनमें से Electric vehicle की सेल्स है। आप देखोगे तो और कई सारे टूल्स आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं। जितनी भी रिसेंट अपडेट Electric vehicle के लिए आती है वो सारी अपडेट भी यहाँ पर बता दी जाती है। तो काफी अच्छा ये प्लेटफॉर्म है, आप लोग इसको यूज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों वापस से चलते हैं क्लास के अंदर।
तो दोस्तों आप लोगों को समझ में आया कि Electric vehicle की किस तरीके से खासियत है और e-Amrit प्लेटफॉर्म क्या है। आपने अब उसको देख लिया ना, तो अब इसकी खासियत आपको काफी आसान लगेगी समझने के अंदर। तो e-Amrit प्लेटफॉर्म एक वन स्टॉप डेस्टिनेशन सॉल्यूशन है, जहां पर सारी इंफॉर्मेशन आपको अवेलेबल मिल जाएगी इलेक्ट्रिकल व्हीकल से रिलेटेड।
जितनी भी इंफॉर्मेशन है, कौन सी स्कीम चल रही है, कैसे आप उसे परचेज कर सकते हो, कितने प्रकार के Electric Vehicle होते हैं, सारी चीजों की जानकारी आपको एक प्लेटफॉर्म पे अवेलेबल हो जाएगी। इतना ही नहीं, अगर आप देखोगे तो ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो Electric Vehicle की तरफ लोगों को शिफ्ट कराने में मदद करेगा। जो कैंपेन बता रहा है, जो बता रहा है कि सरकार की तरफ से क्या मदद हो रही है, सरकार की तरफ से किस तरीके से काम किया जा रहा है। इतना ही नहीं, ये सोसाइटी के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए भी काम करेगा, क्योंकि यहाँ पर मिथ को तोड़ा गया, यहाँ पर कई सारे फैक्ट बताए गए हैं, जिसके जरिए क्या हो रहा है, Electric Vehicle क्यों अडॉप्ट किया जाना चाहिए, लोगों को पता चलेगा। इतना ही नहीं, फेम स्कीम, पीएलआई स्कीम और इन सारी स्कीमों के जरिए सरकार किस तरीके से Electric Vehicle को प्रमोट करने की कोशिश कर रही है, उसके ऊपर भी यहाँ पर आपको सारी चीजें डिटेल में मिल जाएगी। मतलब ये एक वन स्टॉप सॉल्यूशन है Electric Vehicle को लेके, चाहे अवेयरनेस की बात हो, चाहे अवेयरनेस की बात हो, चाहे अडॉप्टेशन की बात हो, चाहे आपकी जर्नी की बात हो, हर चीज के अंदर अगर आपके पास Electric Vehicle है तो ये पोर्टल आपको मदद करने वाला है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आप लोगों को अगर Unacademy के ऊपर सब्सक्रिप्शन लेना है तो कोड यूज कर सकते हो एस आर सी टेन। लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक करना मत भूलना, शेयर करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। एस आर सी टेन मेरा कोड है, आज आखिरी डेट है स्पेशल प्राइस वीक की, तो जल्दी से जाओ सब्सक्राइब करो। कोड जो यूज करना है वो है एस आर सी टेन। Unacademy एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपकी प्रिपरेशन को बेहतर नहीं बेस्ट बनाता है, तो जल्दी से Unacademy को ज्वाइन करो। आप प्लस प्लेटफॉर्म का लुत्फ उठा सकते हो, आप आइकॉनिक प्लेटफॉर्म का लुत्फ उठा सकते हो, आप केवल जीएस के सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, आप कॉम्बो सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो। आई विल रिकमेंड के कॉम्बो लो, क्योंकि जीएस और ऑप्शनल दोनों की पढ़ाई हो जाएगी और आपके इनसे कोई बहुत ज्यादा प्राइस है नहीं। जैसे प्लस का सब्सक्रिप्शन 44,000 का आपको केवल जीएस का मिल रहा है, तो कॉम्बो आपको 46,000 का मिल रहा है। तो किफायती जो है वो कॉम्बो है, जो 2000 रुपए के अंदर आप ऑप्शनल भी पढ़ लोगे। तो जाओ सब्सक्राइब करो, कोड जो यूज करना है वो है एस आर सी टेन। ठीक है दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।